Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे JUPITER WAGONS के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए मार्केट कैप वाइज कंपनी आपको चौदह हज़ार करोड़ की देखने के लिए मिलेगी। और यहाँ पे पहले वैसे हम लोग थोड़ा बहुत कंपनी का फाइनेंशियल हाईलाइट्स लेंगे और उसके बाद चार्ट्स पे चलेंगे और देखेंगे प्लान ऑफ एक्शन क्या हो सकता है। यहाँ पे अगर आप लोग कंपनी की बात करो तो कंपनी यहाँ पे कई तरह के प्रोडक्ट्स बनाती है। वैसे अगर देखा जाए तो कंपनी का फायदा अभी फिलहाल इस समय के अंदर देखोगे तो कहाँ से हो रहा है, वो हो रहा है यहाँ पे रेलवे वैगन्स बनाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे अगर देखा जाए तो कई सारे और कई तरह के रेलवे वैगन्स बनाने का ऑर्डर मिला है इन्हें। और रेलवे सेक्टर क्योंकि काफ़ी तेज़ी से एक्सपैंड कर रहा है तो रेलवे से रिलेटेड जितनी भी कंपनीज है वो अभी आपको अच्छा परफॉर्म करते नजर आएंगी। इसके अलावा अगर देखा जाए तो न्यूली कह सकते हो कि ये, अ, ई मोबाइल सेक्टर के अंदर भी आ रही है, मतलब इलेक्ट्रिक मोबाइल सेक्टर के अंदर भी यहाँ पे कंपनी अपना कह सकते हो प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है, तो वो भी एक कह सकते हो कि बेनिफिशियल हो सकता है या कह सकते हो कि ट्रांसफॉर्मेशनल हो सकता है कंपनी के लिए। बट अगर हमसे पूछोगे तो हमको लगता है कि कहीं ना कहीं कंपनी को डिसाइड करना चाहिए, क्योंकि अगर ई मोबाइल सेक्टर के अंदर आते हैं तो वो एक कम्प्लीटली अलग बिजनेस हो जाएगा कंपेयर टू वैगन बिजनेस से। तो ये भी थोड़ा सा एक देखने वाली चीज़ है अभी फिलहाल कंपनी के लिए। तो एक थोड़ा सा कह सकते हो कि कुछ ना कुछ उथल-पुथल हो सकती है आगे चल के कंपनी के अंदर, तो उसके लिए थोड़ा सा हम कहेंगे कि कंपनी को फॉलो करना इस समय काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी रिटर्न तो कंपनी अच्छा दे रही है और आने वाले समय पे भी कुछ अच्छा रिटर्न प्रोवाइड कर सकती है, but in coming future company has to decide कि यहाँ पे कंपनी को ई मोबाइल वाला अलग से उसको बिजनेस बनाना है, मतलब उसको डीमर्ज करना है, क्या करना है, क्योंकि वो एक तरह से कह सकते हो मेन बिजनेस के साथ बीच में, अ, कहीं ना कहीं, अम, थोड़ी सी एफिशिएंसी कह सकते हो कम करता है, क्योंकि जब मैनेजमेंट डिवाइड हो जाता है दो अलग-अलग जगह या दो अलग-अलग बिजनेस में तो उसका थोड़ा सा इशू क्रिएट होता है। बाकी अगर सारे बिजनेस देखोगे तो छोटे-छोटे वो एक ही तरह से कह सकते हो रेलवे वैगन्स और ये व्हीकल के जो कंपोनेंट्स आते हैं उससे रिलेटेड है, तो उससे कोई मतलब नहीं है हमें मेरा। और यहाँ पे फिर आरओसी और आरओई वाइज देखा जाए तो वो यहाँ पे अच्छी नजर आ रही है। प्रॉफिट ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ कंपनी की काफ़ी अच्छी है और उसके हिसाब से यहाँ पे स्टॉक की पी अभी देखी जाए तो उतनी ज़्यादा नहीं है। बाकी अगर फिलहाल अगर देखा जाए तो कंपनी के अंदर प्राइस और वॉल्यूम भी काफ़ी ज़्यादा आ रही है। एक तरह से अगर देखा जाए तो ठीक ठाक हम लोग को यहाँ पे कह सकते हो कि ग्रोथ नजर आ रही है। उसके अलावा दिसंबर क्वार्टर के अंदर अगर देखा जाए तो दिसंबर क्वार्टर में अगर पिछले दिसंबर क्वार्टर से अगर कंपेयर करोगे तो रिजल्ट काफ़ी अच्छे नजर आए, मार्जिन बढ़ते नजर आए हैं और कंपनी के यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखोगे तो ऑलमोस्ट कह सकते हो कि कहीं ना कहीं नब्बे परसेंट सौ परसेंट के बीच में प्रॉफिट ग्रोथ देखने के लिए मिली है हम लोग को। और फिर उसके बाद ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में देखा जाए तो यहाँ पे भी अच्छी ग्रोथ मिल रही है, मतलब आते आते मार्च दो हज़ार चौबीस मार्च दो हज़ार तेईस के रिजल्ट को काफ़ी अच्छे नंबर से बीट करेगा यहाँ पे रिजल्ट। तो बेसिकली अगर यहाँ पे कंपनी के अंदर अर्निंग्स ग्रोथ है तो कंपनी के प्राइस के अंदर भी हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एक्सपेंशन आने वाले समय में और मिल जाएगी हम लोग को। उसके बाद अभी फिलहाल अगर देखा जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग सितंबर बाईस वगैरह क्वार्टर से अगर देखो तो थोड़ी सी कम हुई है। इसके अलावा प्रमोटर्स के अलावा अगर देखो एफ आई की होल्डिंग वो थोड़ी सी बढ़ते नजर आ रही है, बट डी आई की होल्डिंग काफ़ी तेज़ी से कम हुई है। बेसिकली ये डी आई की होल्डिंग गई थी हमें लगता है कि प्रमोटर्स के बाद, उसके बाद प्रमोटर्स ने थोड़ी बहुत और यहाँ पे जो अभी यहाँ पे सेल किया वो थोड़ा बहुत यहाँ पे पब्लिक के पास जाते नजर आ रहा है। अब उसके बाद चार्ट्स पे अगर देखोगे तो चार्ट्स पे थोड़ा सा फॉल देखने के लिए मिला था, उसके बाद काफ़ी लंबा कंसोलिडेशन भी मिला हम लोग को। लेकिन अभी के लिए भी देखा जाए तो हम लोग यहाँ पे इन वाले लेवल्स के बाद बाइंग तो जरूर किए थे, लेकिन उसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी फिर से रिजेक्शन लेके नीचे आई है। बट ओवरऑल अगर देखा जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि सेंटिमेंट नेगेटिव हो गया और कंपनी ऊपर नहीं जा सकती है।
बस ये है कि लेवल चेंज हो गया, हम लोग का अब लेवल जो फ्रेश बाइंग करेंगे वो 414 वाले लेवल्स के ऊपर है। यहाँ पे इस वाले लेवल पे हम लोग थोड़ा सा लगा था कि जल्दी ब्रेकआउट देगी, लेकिन यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा वेट करा गई। तो अभी इसमें कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है, थोड़ा सा हम लोग वेट जरूर करेंगे और उसके बाद यहाँ पे 414 वाला लेवल अगर ब्रेक करता है तो फिर से आप लोग फ्रेश बाइंग कर सकते हो और फिर से वहाँ पे हम लोग को एक फिर से फ्रेश रैली देखने के लिए मिल सकती है। कंटिन्यूएशन में हमें लगता है कि रैली अभी और मिल सकती है, क्योंकि कंपनी के अंदर अगर देखा जाए तो अभी बेसिस की बात करोगे तो सिर्फ यहाँ पे एक हमारा यहाँ पे इन वाले लेवल्स के आसपास बेस बनते नजर आया। उसके बाद अगर देखोगे तो दूसरा बेस यहाँ पे हम लोग को इन वाले लेवल्स के आसपास बनते नजर आया। तीसरा यहाँ पे कह सकते हो उसको इंक्लूड किया जा सकता है यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे, और चौथा यहाँ पे नेक्स्ट जो यहाँ पे रैली मिलेगी वो थोड़ा सा कह सकते हो एक्सटेंशन हम लोग को देखने के लिए मिलेगी। और ये बेसिस क्या है अगर आपको नहीं पता तो हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि एक बार कंपनी अप ट्रेंड के अंदर आती है तो वहाँ पे 3 से 5 बेसिस बनाने की कोशिश करती है, मतलब 3 से 5 बार ऐसे प्रॉफिट बुकिंग्स आते हैं वहाँ पे। तो अगर देखा जाए तो एक फर्दर एक्सटेंशन वाली रैली यहाँ पे और मिल सकती है, जिससे पहले कि कंपनी थोड़ा सा लंबा कंसोलिडेट कर सकती है। तो अभी के लिए फिलहाल अगर देखा जाए तो हम लोग 414 के ऊपर बाइंग कर सकते हैं, थोड़ा बहुत रिटर्न्स भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर जो स्विंग ट्रेडर है वो यहाँ पे 25-30% लेके निकल सकते हो, जो थोड़ा सा लंबे समय के लिए यहाँ पे 5 महीना 6 महीना या कह सकते हो और भी ज़्यादा बने रहना चाहता है वो उनके लिए भी ठीक रहेगा। लेकिन ये है कि अब थोड़ा-सा जो अट्रैक्टिवनेस पहले थी उसके कंपैरिजन में तो ऑब्वियसली थोड़ा-सा यहाँ पे कम नज़र आ रही है, क्योंकि अब यहाँ पे 100% 150% ग्रो करना इस लेवल पे थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है। तो अब क्या होता है इसके बाद यहाँ पे जो एक्सपेक्टेशन होती है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ती रहती है एनालिस्ट की, और जब वहाँ पे डिलीवर नहीं कर पाती कंपनी तब थोड़ा-सा फॉल देखने के लिए मिलता है। तो प्राइस करेक्शन मिलेगा, बट अभी इस पॉइंट पे हमें नहीं लगता कि अभी थोड़ा-सा आने वाला है। तो अभी देखते हैं क्या होता है, लेकिन यहाँ पे अगर आपको बाइंग करनी है तो 414 के ऊपर जाके यहाँ पे बाय कर सकते हो। फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना। Okay bye.